हेलो जे एस्पिरेंट्स, और आप सभी अब जेई अप्रैल की प्रतीक्षा में हो गया यार, इंतज़ार कर रहे होंगे। और पैरेलली बहुत सारे प्राइवेट कॉलेज के एप्लीकेशंस फॉर्म ओपन हो गए हैं, कुछ के ओपन होके क्लोज भी हो गए हैं और बोर्ड एग्ज़ाम भी ओवर हो गए हैं। फाइनली सिचुएशन इज़ दैट कि अभी हम जेई अप्रैल अटेम्प्ट का वेट कर रहे हैं सर। दोनों में से जो बेहतर होगा उसके बाद मेरा एक फाइनल रिजल्ट आ जाएगा और फाइनल रिजल्ट के बाद हम काउंसलिंग के लिए अप्रोच आउट करेंगे। तो काउंसलिंग कौन सी अप्लाई करें, हमको कैसे गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, तो मैं आप सभी को एक यार प्रॉमिस कर सकता हूँ, आपका कितना भी स्कोर हो जेई में, और हम आपको एक गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज का ऑप्शन दे सकते हैं। एक नहीं, you have a multiple options, but आपको काउंसलिंग बहुत अच्छे से अप्रोच करनी आनी चाहिए। मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हैं गवर्नमेंट काउंसलिंग पोर्टल्स पे, वो एच बी टी यू की हो, ट्रिपल एम गोरखपुर की हो, एन आई टीज़ की हो, ट्रिपल आई टीज़ की हो। तो यार इन्फॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं, इंडिया के अंदर जो सबसे पहले काउंसलिंग स्टार्ट होती है वो josaa की। josaa क्या है सर? josaa के बारे में मुझे आइडिया नहीं है। josaa इंडिया के अंदर एक बहुत बड़ा पोर्टल है जिसके सिक्स राउंड होते हैं। josaa dot N I C dot in, J O S double A dot N I C dot in, ये ऑफिशियल पोर्टल है जिसपे सिक्स राउंड ऑफ काउंसलिंग होते हैं। अगर आप जेईई मेंस क्वालिफाई कर जाएंगे तो उसमें जे एडवांस की एलिजिबिलिटी बन जाती है। फिर आप जे एडवांस भी जब क्वालिफाई कर जाएंगे तो josaa के काउंसलिंग पोर्टल में दो तरह के ऑप्शंस आते हैं। एक वो अगर आपने जे एडवांस भी क्वालिफाई कर रखा है तो आपको वहाँ पर आई आई टीज़ के सिलेक्ट करने के ऑप्शन आएंगे, आई आई टीज़ के आएंगे, एन आई टीज़ आएंगे, ट्रिपल आई टीज़ के आएंगे, जी एफ टी आईज़ आएंगे, सी एफ टी आईज़ आएंगे। और अगर आपने एडवांस क्वालिफाई नहीं किया है तो आई आई टीज़ के ऑप्शंस नहीं आएंगे, बाकी सारे ऑप्शंस वहाँ पर रहेंगे। हंड्रेड प्लस कॉलेज इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, तो एक बहुत बड़ी सी एक सिस्टमेटिक चॉइस फिलिंग करनी पड़ती है। तो आपको अपने रैंक के हिसाब से क्या कॉलेज ऑप्शंस रखने हैं, उस कॉलेज में क्या ब्रांच ऑप्शन रखना है, ये नहीं मालूम होता है। josaa भी, josaa में किसी भी तरह का कोई भी रजिस्ट्रेशन चार्ज नहीं होता है। josaa की काउंसलिंग में आप सिंपली जाएंगे, रजिस्टर करेंगे और रजिस्टर आपका josaa की काउंसलिंग में नॉर्मली आपको रजिस्टर करना पड़ता है अपना जेईई मेंस का लॉगिन आईडी पासवर्ड डाल के। अगर लॉगिन नहीं हो रहा हो तो आप फॉरवर्ड करके आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करेंगे, फिर आप स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी आपसे पूछता है उस रजिस्ट्रेशन के दौरान। तो स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी में आपको बता दूं क्या होता है। स्टूडेंट ने जहां से टेन प्लस टू कर रखा है, इट्स मीन कि बारहवीं की उसने जहां से पढ़ाई कर रखी है, ट्वेल्थ की, वो उसका स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी होता है। वो बच्चा क्यों ना यूपी का हो, अगर उसने राजस्थान से ट्वेल्थ कर रखा है तो जो उसको josaa की काउंसलिंग में जो स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी मिलेगा वो राजस्थान का मिलेगा, ऐसा नहीं कि यूपी का मिल जाएगा। तो ये एक नॉर्म्स है, इस नॉर्म्स के बिहाफ पर ही काउंसलिंग होती है। हालांकि इस पर बहुत सारे पेरेंट्स कंफ्यूज रहते हैं, तो इस पर पेरेंट्स को कंफ्यूज नहीं होना है। हाँ, बट एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये बोलूँगा, स्टेट काउंसलिंग के लिए अगर आपके पास स्टेट्स की काउंसलिंग्स हैं तो आप अपना डोमिसाइल दिखाओ और स्टेट में गवर्नमेंट सीट के लिए रिजर्वेशन पाओ, ऐसा कह सकते हो आप। तो ये बड़े इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स थे। आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया, स्टेट ऑफ एलिजिबिलिटी सबमिट कर दिया, उसके बाद आती है चॉइस फिलिंग। तो इन जनरली हम क्या करते हैं, सबसे पहले आईआईटी भरते हैं हम, फिर आईआईटी भरते हैं, फिर ट्रिपल आईटीज़ भरते हैं और फिर कुछ जी एफ टी आईज़ हो गए। तो मैं बोलूँगा यार कि ये एक पूरा पैटर्न इसमें सेलेक्ट करना पड़ता है प्रीवियस ईयर के बेस पे, या आप अपनी प्रेफरेंस के बेस पे भी आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, बट एक कहीं ना कहीं रॉ डेटा लेना पड़ता है। जैसे मैं बोलूँगा कि जब आपको एन आई टीज़ में सी एस I T नहीं मिल रहा होता है तो ट्रिपल आई टीज़ में हंड्रेड टेन परसेंट आपको कहीं ना कहीं सी एस मिल रहा होगा। अगर ट्रिपल I T में कहीं सी एस नहीं मिल रहा है तो आपको I T ज़रूर मिल रहा होगा। तो एक चॉइस फिलिंग का एक पैटर्न है जो आपको इस पर करना होता है। चॉइस फिलिंग के बाद एक रिजल्ट आता है, उसमें सीट अलॉटमेंट निकलती है। अलॉटमेंट के बाद में ऑप्शन होता है एक फ्रीज का, एक फ्लोट का और एक विड्रॉल का। विड्रॉल का मतलब काउंसलिंग में नहीं पार्टिसिपेट करना चाहते हैं आप, आउट होना चाहते हैं। फ्रीज का मतलब यह है कि जो आपको सीट मिली है उस पर आप सेटिस्फाइड हैं, आप वही सीट लेके फाइनली रिपोर्टिंग करना चाहते हैं और आप आगे की काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं। तो उसमें आपको अमाउंट पे करना होता है थर्टी फाइव थाउजेंड, जो कि एक सिक्योरिटी अमाउंट होता है। ये हर बार ब्रोशर में थोड़ा बहुत हज़ार दो हज़ार ऊपर नीचे होता है, तो आपको उस पर नहीं जाना है। ये रिजर्वेशन वाइज होता है, अगर कोई रिजर्व कैटेगरी है तो उसका फिफ्टीन थाउजेंड अमाउंट डिपॉजिट होता है और ये अमाउंट आपका फाइनल जो फीस होती है उस फीस में माइनस हो जाता है। बिकॉज जब हमारी इनकम सर्टिफिकेट के बिहाफ पर हमारी फ़ीस डिसाइड होती है और जैसा हमारा इनकम सर्टिफिकेट होगा उसी के बेस पे हमारी फ़ीस डिसाइड होती है। इसके भी क्राइटेरियाज है और उस क्राइटेरियाज के बेस पे हमारी फ़ीस डिसाइड होगी और उस पर फीस हमारी जो सिक्योरिटी अमाउंट होगी वो माइनस हो जाती है। फ्लोटिंग का मतलब होता है कि जो सीट मुझे मिली है वो सीट हम ऑप्ट करेंगे और वो ऑप्ट करके हम आगे के राउंड में फ्लोट होना चाहते हैं, तो उस पर भी हमको एक सिक्योरिटी अमाउंट पे करना होता है जो कि रिफंडेबल होता है लास्ट राउंड के ख़त्म होने तक। रिफंडेबल नॉन रिफंडेबल की प्रॉपर टर्म्स एंड कंडीशन होती है और जब आप फ्रीज कर जाओगे तो आपको कैंपस पे रिपोर्ट करना होता है, उसकी ऑनलाइन वेबसाइट पर रिपोर्टिंग करनी होती है, रिमेनिंग जो फीस होगी वो हमको सबमिट करनी होती है, तब हमारी जाकर फाइनल सीट अलॉट होती है। अगर हम कोई भी प्रोसेस कहीं पर भी बीच में भी अगर छोड़ देते हैं तो हमारा वो इनकम्प्लीट माना जाता है प्रोसेस। तो यार देखो, अब अप्रैल शुरू होने वाला है। फर्स्ट अप्रैल के बाद आप अपना सर्टिफिकेट जनरल रिजर्व कैटेगरी का कोई भी सर्टिफिकेट हो, ई डब्ल्यू एस हो, ओ बी सी हो, एस सी हो, एस टी हो, तो आप अपना सर्टिफिकेट्स बनवा सकते हैं।
रिजर्व कैटेगरी के आप अपने इनकम सर्टिफिकेट भी बनवा सकते हैं। फर्स्ट अप्रैल 2024 के जो लेटेस्ट बना होगा, मतलब इस डेट के जो पहले बन, मतलब बाद में बना होगा, जो भी बनेगा, बिकॉज अभी आज जो वीडियो रिकॉर्ड हो गई अभी मार्च चल रहा है, तो जो बहुत पुरानी होगी फर्स्ट अप्रैल से वो सर्टिफिकेट रिजेक्ट हो जाती है at the time of counselling. आप काउंसलिंग के समय बाकी चीज़ों पे इन्वॉल्व रहते हैं, आप अपने सर्टिफिकेट्स नहीं बनवा पाते हैं, तो आप कोशिश करें कि सर्टिफिकेट्स बनवा के टाइमली अपने प्रोसेस को फर्दर करें। हमारी टीम आपको हेल्प करती है बहुत सारा रिसर्च बेस में, चॉइस फिलिंग में, कॉलेज शॉर्ट लिस्टिंग में, ब्रांच शॉर्ट लिस्टिंग में। कुछ भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हो, किसी अच्छे कॉलेज में एडमिशन चाहते हो तो टीम को रीच आउट करो, नंबर डिस्क्रिप्शन पर है। Bye bye.